तेरे को क्या पसंद है, दिल्ली की पहाड़?
मेरे को तो पहाड़ पसंद है।
यहाँ पे पूरा टाइम हमें पता चलता है, एक एक सेकंड पता चलता है, लाइफ की इंपॉर्टेंस पता चलती है। बट जितना मज़ा आता है ना उससे ज़्यादा डर भी लगता है इधर पे। ऐसे ऐसे गोबर का टब भरा हुआ है इन्होंने, बहुत गंदा कर दिया, काला कर दिया पूरा, गोबर फेंक दिया मुझ पर चाची ने। और मेरी टीम के दो मेंबर ने मुझे धोखा दे दिया, गद्दार निकले दोनों। और गाइस आप देखो कोई जानवर इधर से गुजरा होगा, उसका इतना बड़ा पैर।
कुछ घर बना लो बैठ।
मर गई।
कौन?
कितने 23 मर गए थे।
और इन दादा में मुझे अपने दादाजी नज़र आते हैं। अभी इतनी हिम्मत नहीं हो रही कि बाहर तक जाऊं, अंधेरा बहुत हो चुका है और थोड़ा बहुत डर भी लगता है। कहाँ जान?
लापता हुए हूँ।
अरे कक्खी ना कक गया शाम पिठे लगा लो। हे गाइस गुड मॉर्निंग, कैसे हैं आप सब लोग? तो आज है मेरा छठा दिन गांव में और काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। अभी तक तो काफ़ी अच्छी जर्नी रही है, खूब घूमे हम इस बार। और अभी हम लोग बांट रहे हैं थोड़ा प्रसाद, तो सबको प्रसाद बांट रहे हैं, टीका लगा रहे हैं। तो गाइस नीचे घर बना रखा है चाचा लोगों ने नया, हिमांशु के लिए बढ़िया बना रखा है, ठंडा लग रहा है अभी तो, सीमेंटेड है पूरा, उस टाइप में नहीं है जिस टाइप पे पहले गाँव के घर रहते थे। देखो बढ़िया बना रखा है, दो बेड लगा रखे हैं, चेयर वगैरह लगा रखी है। तो जी गाइस चाचा के घर पहुँच चुका हूँ मैं। अभी देखो चाची हमारी क्या कर रही है। चाची आपके एक बदले काले एक बदले सफ़ेद, ऐसा क्यों?
हाँ, वो एक चो घिवा चो।
अच्छा ये घी का है तो काला हो गया, तो ये आपका स्टाइल है ना।
हाँ, काला हो गया।
मज़ा आता है आपको पहाड़ों में?
नहीं यार मजे अब काक जाना मतलब पहाड़ में नहीं तो काक जाना।
अच्छा तो मतलब दिल्ली वगैरह में मज़ा नहीं आता?
दिल्ली ना, दिल्ली तो बेकार छ भाई।
तो लो जी गाइस सुन लिया आप लोगों ने कि यहाँ के लोगों को दिल्ली जैसा शहर बिल्कुल पसंद नहीं है। मैं बाकी लोगों से भी पूछता हूँ उनको कौन सा ज़्यादा पसंद है, दिल्ली की पहाड़ यानी कि अपना uttarakhand. तो इसी से पूछ लेते हैं, तेरे को क्या पसंद है, दिल्ली की पहाड़?
मेरे को तो पहाड़ पसंद है। दिल्ली तो मैं कभी गया भी नहीं हूँ रहने,
और मौका मिले तो जाएगा।
कभी नहीं।
और गाइस अगर मैं अपनी राय दूँ तो दिल्ली और पहाड़ में से मुझे पहाड़ ही पसंद है, दिल्ली तो मुझे बिल्कुल नहीं पसंद। बस ज़बरदस्ती घुट घुट के रहना पड़ रहा है, वरना दिल्ली किसी को भी नहीं पसंद, सच में किसी को नहीं पसंद। क्या पसंद है आपको, uttarakhand की दिल्ली? अच्छा लगता है आपको? चलो ठीक है, एक मिली दिल्ली को पसंद। ए ये देखो क्या कर दिया। तो चाची आपको कैसा लग रहा है,
हमको तो अच्छा लग रहा है।
क्या पसंद है, दिल्ली की पहाड़?
दिल्ली के पहाड़ दिल्ली ले जाना हम तो चल, हम तो दिल्ली लगना अच्छा है।
मतलब मैं तो नहीं ले जा रहा, पर आपको क्या पसंद है, दिल्ली की पहाड़?
पहाड़ हम तो पसंद जाग पहाड़ छे
मतलब दिल्ली पसंद नहीं आपको?
नहीं।
अच्छा तो अब दादी से पूछते हैं, दादी आपको क्या पसंद है, दिल्ली की पहाड़?
दिल्ली पहाड़।
आपको क्या पसंद है, दिल्ली है पसंद या पहाड़?
अपना पहाड़ छ बुबा।
दिल्ली पसंद नहीं है?
दिल मिल कन का जाना अपन पहाड़ छ भाई।
अच्छा पहाड़ पसंद है, चलो।
हाँ, अपना पहाड़ में हमें तब।
तो चाची आपको क्या पसंद है, दिल्ली प्यारा है कि पहाड़ प्यारा है?
हम तो
जगह
पर सबसे ज़्यादा क्या पसंद है?
अपना गढ़वाल।
गढ़वाल पसंद है, चलो ठीक है। और हमारे दादाजी आ गए बड़े दिनों बाद वीडियो में।
दादाजी से
तो दादाजी क्या पसंद है आपको, दारू की पानी?
डब्बा।
दारू पसंद की पानी?
अरे तो कौन से तिलदार ले आना ले
अगर ली तो क्या पसंद है पानी?
को लेके तो बताओ पहलू।
अच्छा क्या पसंद है तुम दिल्ली की पहाड़?
हम जाग सो आखे पसंद से तो दिल्ली लीजिए थी।
मतलब पहाड़ मिल तो ले जाना है पर पहाड़ ली जाओ में।
हाँ तो दिल्ली। हाँ।
चलो तो गाइस अभी हम जा रहे हैं छन में, मैं आपको दिखाऊंगा सलमान खान, और बड़ा प्यारा सा सलमान खान है। और लास्ट ईयर जिसके लिए हमने घास वास काटी थी वो भी दिखाऊंगा। और ये वो रोल है जिस पे पहले हमें डर लगता था, तो अलका भी काफ़ी डरी है इसमें और बाकी कई लोग डरे हैं इसमें।
दुका जुत्ता ढंगाल पहने अरे।
ये हमारा धारा का पानी सोर्स कहाँ पे है, अंदर पहाड़ से कहीं से आ रहा है और इधर पे बिल्कुल प्योर ठंडा होके निकलता है। फ्रिज भी इसके सामने फेल है अभी भी गर्मियों में भी, बट यहाँ पे गर्मी पता ही नहीं चल रही। देखो फुल स्लीव्स पहन रखी है, चाची ने स्वेटर पहन रखी है, तो मतलब यहाँ ठंड गर्मी दोनों है, बट ठंड सबसे ज़्यादा है। सोचो दिल्ली में इस समय कूलर एसी वगैरह सब चीज़ चल चुके हैं, बट फिर भी हम लोगों को यहाँ ठंडी लग रही है। रात को तो ऐसे ठंड लगती है, लगता है कि मतलब दिल्ली का दिसंबर आ गया। लो जी आ गया फिर से वो रोल जो हमारे लिए सबसे ज़्यादा ख़तरनाक है। और शाम को इस समय गर्मियों के टाइम पे 7:30-8 बजे के बाद किसी की हिम्मत नहीं होती यहाँ जाने की। देखो धूप कितनी तेज़ है, बट यहाँ पे छाँव रहती है हमेशा। पानी ख़त्म हो गया, वरना पानी बरसात में खूब आता है तो मज़ा आता है इसको देखने में, बट जितना मज़ा आता है ना उससे ज़्यादा डर भी लगता है इधर पे। ये देखो चाची का भैंस, चाची को देख के कैसे बोलने लग गया कि जल्दी आओ मुझे भूख लग गई। तो लो जी गाइस ये रही हमारी छन। ये है सलमान खान हमारा, उसका नाम क्या है? भूरी। उसका नाम है भूरी और उसका नाम है चांदा।
चांदा
तो सलमान खान देखो कितना खुश हो रहा है, इसके लिए भी आ गया खाने के लिए। कितने महीने का हो गया सलमान खान?
3
सलमान खान, सलमान खान।
दुगु तू खा लो कच्ची रोटी।
तो ये हमारा सलमान खान है छोटा सा। तो ये बागी है, बागी कांटा, ये कांटा, कांटा मतलब लड़का। लो जी गाइस सफाई कर दी है, सारा गोबर वोबर एक साइड में इकट्ठा कर दिया है। तेरे लगा दी, तेरे लगा दे, तेरे बांध देने में। तो गाइस ये जो खुम है ये मैंने पिछले साल लगाए थे सितंबर में और अभी तक फुल भरे हुए हैं, और 2-3 महीने का काम चल जाएगा इन खुम से, यानी कि इन घासों से। इस टाइम पे घास बहुत कम होती है तो इसलिए ऐसी घास देनी पड़ती है गाय भैंसों को। तो लो जी गाइस सुबह के 9:30 हो चुके हैं और अभी ऐसा लग रहा है कि मतलब पता नहीं दिन के 2-3 बज गए होंगे, ऐसा प्रतीत हो रहा है। यहाँ पे टाइम स्पेंड ही नहीं हो पाता। सोचो कितना टाइम रहता है हमारे पास। और दिल्ली में इस समय तो लोग उठते ही हैं सुबह 9:30-10 बजे के करीब, और फिर पूरा दिन उनका निकल जाता है ऐसे हवा की तरह। यहाँ पे पूरा टाइम हमें पता चलता है, एक एक सेकंड पता चलता है, लाइफ की इंपॉर्टेंस पता चलती है। इसलिए भी मुझे पहाड़ बहुत ज़्यादा पसंद है।
तो गाइस होली खेली जा रही है, देखो। <laughs> भिगा दिया गुड़िया को, भिगा दिया। हाँ देखो होली खेली जा रही है। हाँ मेरे पे डाल के दिखाओ। गाइस गोबर से तैयारी हो रही है मारने की। गाइस इस साइड देखो होली खेली जा रही है, इसलिए मैं इस साइड पे खड़ा हूँ। एक दूसरे पर पानी फेंक रहे हैं, मज़ा आ रहा है काफ़ी ज़्यादा। होली के बाद आफ्टर होली
वो मिल जाए, वो मी उन दुई बाल्टी पानी डोल दिया और मिल आराम से डोलने।
पानी से खेलो, इससे गंदगी से मत खेलो। गाइस तो ऐसे गोबर का टब भरा हुआ है इन्होंने। देखो छाल लगा दिया पूरा मुझ पर, काला कर दिया मुझे, ऑलरेडी काला था और अब गोबर डाला जा रहा है। देखो मेरी ही टीम के मेंबर ने मेरे साथ गद्दारी करी, मेरे ही टीम के मेंबर्स ने बहुत गंदा कर दिया, काला कर दिया पूरा, गोबर फेंक दिया मुझ पर चाची ने। और मेरी टीम के दो मेंबर ने मुझे धोखा दे दिया, एक सिमू मुझे काला कर दिया, दूसरा गुड़िया मेरी टीम में थे, गद्दार निकले दोनों, गीला कर दिया। धोखा हो गया धोखा, मैं अकेला पड़ गया, चार लोग पड़ गए,
अखिलेश भैया।
अखिलेश भी है। तो जी गाइस होली खेलने के बाद अब छाछ पीते हैं। तूफान आ रहा है तूफान, ये देखो, और कितनी ठंडी हवा चल रही है, बाप रे दिन में इतनी ठंडी हवा, मज़ा आ गया यार। लो जी गाइस मेरी वीडियो देखी जा रही है यहाँ पे दोनों चाचियों द्वारा, अपनी वीडियो दिखा रहा हूँ मैं, बहुत ज़्यादा मुस्कुरा रही है दोनों देख के।
दीदी दादी के साथ जिनकी सगाई है।
तो लो जी गाइस 4:30 बज चुके हैं, चाय वाय पी ली थी हम लोगों ने, अभी हम जा रहे हैं थोड़ा खेतों की तरफ घास वास काटने के लिए। चले चले।
बिल्कुल।
<laughs> ये जो है ये पौधा, ये है लिंगड़े का पौधा। लिंगड़ा काफ़ी ज़्यादा फेमस है पहाड़ों में, इसकी सब्ज़ी बनती है, जंगली घास है, इसकी सब्ज़ी बनती है और बहुत टेस्टी होती है, बहुत खाई है हमने। और फिलहाल इसका सीज़न नहीं है, 1 या 1.5 महीने बाद इसका सीज़न आ जाएगा, तब तगड़े लिंगड़े होंगे। तो अभी खोजा जा रहा है एक आधा लिंगड़ा, अगर थोड़ा बहुत मिल जाए तो, मिल गया तो अच्छी बात है, नहीं मिला तो फिर क्या कर सकते हैं, 1.5 महीने बाद अखिलेश को देंगे। अखिलेश को चाहिए था, इसको बहुत पसंद है इसलिए। लो बढ़िया बढ़िया लगता है तुम्हें।
Thank you, मुझे तो बहुत अच्छा लगता
अभी बहुत छोटे हैं, जब ये बड़े होंगे तो ऐसे गोल गोल घूम जाते हैं, काफ़ी अच्छे लगते हैं। उस समय जो खाने का मज़ा है वो बहुत ज़्यादा आता है। और जिस जगह पे पानी होता है ना उसी साइड पे आते हैं लिंगड़े। जैसे ये पानी गिर रहा है, ठीक है, अब ये पानी गिर के यहाँ नीचे की साइड जा रहा है तो किनारे किनारे पे हो जाएंगे, उस साइड पे हो जाएंगे, रोल के साइड ज़्यादा होते हैं। और जो इसकी सब्जी होती है इतनी ज़्यादा टेस्टी होती है, मतलब कि जो पालक की सब्जी होती है उस तक को टक्कर देती है। तो लो जी गाइस हम लोगों को थोड़ा नीचे जाना था, बट फिलहाल टाइम की कमी की वजह से ये लोग यहीं से घास उपाड़ रहे हैं। अब क्या कर सकते हैं, दोनों चाची आलसी है बहुत ज़्यादा। अब हम लोगों को तो तैयार कर दिया कि हम लोग जा रहे हैं नीचे की साइड, अब खुद जा नहीं रही है, यहीं से तोड़ रही है। देखो तेरे को कहाँ पसंद है, uttarakhand या फिर delhi?
uttarakhand.
अच्छा delhi नहीं पसंद। तो गाइस वैसे सबका आंसर uttarakhand ही है, और ऑब्वियसली uttarakhand ही होगा क्योंकि हम लोग पहाड़ी है और हमें delhi बिल्कुल नहीं पसंद। किसका खेत है ये चाची?
शिमू का खेत है ये, और यहाँ पे गेहूं की खेती हो रखी है। ये खेत घर के पास है इसलिए यहाँ पे गेहूं बचे हुए हैं। जो खेत घर से थोड़ा सा भी दूर पे है वहाँ पे जानवर खा जा रहे हैं। इसके ऊपर ऊपर के जो गेहूं है वो खा जा रहे हैं, बाकी घास छोड़ जा रहे हैं। और गाइस आप देखो कोई जानवर इधर से गुजरा होगा, उसका इतना बड़ा पैर, सबूत है, सबूत है, सबूत है, आगे भी सबूत है। तो रात को भालू वालू आते हैं, हमारे घर तक आते हैं, बिल्कुल घर के चौक तक भी आते हैं, बाघ भी आते हैं। बट बाघ ये सब चीज़ें नहीं खाते, जंगली भालू होता है वो खा लेते हैं, सुअर होते हैं वो खा लेते हैं, ये तो नष्ट करके चले जाते हैं तोड़ ओड़ के। जैसे फसल ऐसे लहरा रही है ना गेहूँ की, तो ऐसे बीच में से घुस के पूरी फसल ही ख़राब कर देते हैं ताकि वो आगे उपजाऊ ना हो। लो जी गाइस, यहाँ पे घास उखाड़ी जा रही है, जो ये इतनी सारी घास बीच में पड़ी हुई है जो किसी काम की नहीं है, इसको गाय भैंसों के काम आ जाएगी। और दूसरी चाची देखो क्या करने जा रखी है, लिंगड़े तोड़ने, इतनी दूर लिंगड़े तोड़ने जा रखी है सिर्फ अखिलेश के लिए।
तो चल जल्दी अगले
और इस शांत वातावरण में खड़े होकर काफ़ी ज़्यादा सुकून मिल रहा है, मज़ा आ रहा है।
We're chilling in पहाड़ों में, We're tripping in नज़ारों में, We're chilling in पहाड़ों में, बॉय बाजीगर तेरा लाखों हजारों में। We're chilling in पहाड़ों में, We're tripping in नज़ारों में।
तो गाइज़ आपको ये बहुत घना पेड़ दिखाई दे रहा है और ये आपको बहुत जगह मिलेंगे uttarakhand में। ये देखिए इसकी पत्तियाँ, ये है बांज का पेड़। तो इसका उपयोग क्या होता है, एक तो गाय इसके पत्ते खाती है, पौष्टिक आहार होता है। दूसरा
के काम नहीं आंदी बूची की
क्या काम नहीं आते
लकड़ा काम आन, हैला काम आन, और के निसोड़ा ये फिर भरत कर दी।
और हल लगाने के। अच्छा
और के हर के काम आंद हैल लगाना खन लाठी काम आन यार हरी दंदल की लड़ाई यो काम आन हैला पूरा सामान ये फिर भरण।
अच्छा अच्छा। तो गाइज़ ये जो बांज का पेड़ है जो uttarakhand में बहुत ज़्यादा पाया जाता है, ये सबसे ज़्यादा फेमस है। सबसे पहले तो इन पत्तियों के लिए जो गाय भैंस और बकरियां खाती है, ठीक है। उसके बाद जो इसका पेड़ है जो चाची बता रही है हल्के काम आता है, जो हल्का जो नोकीला हिस्सा होता है जो लकड़ी का होता है ना, वो बनता है इससे। और जो पीछे वाला हिस्सा होता है वो भी बनता है इससे। जो दंदल होता है जो मैंने आपको एक ब्लॉग में दिखाया था, अगर आप लोग स्टार्टिंग से फॉलो करते हैं तो उसमें जो चार हिस्सों वाला होता है वो भी इसी से बनता है, पीछे लकड़ी होती है वो भी इससे बनता है। और जब ये सूख जाती है इसकी लकड़ियाँ तो इसको जलाने के काम भी आता है। बांज का पेड़ आपको हर जगह मिलेगा, यहाँ पे ऑटोमेटिक है ये, कोई लगाता नहीं है इनको, ऑटोमेटिक लग जाते हैं ये ऊपर ऊपर ऊपर। तो गाइस दो पेड़ बहुत ज़्यादा फेमस है, एक है पिरूल का पेड़ यानी कि चीड़ का पेड़, वो आपको जंगली इलाके में मिलेगा, और जो बांज के पेड़ है ये आपको घर के आसपास मिल जाएंगे। तो काफ़ी ज़्यादा राहत मिलती है, जंगल में मिलते हैं लेकिन घर के पास ज़्यादा मिलते हैं ये पेड़।
ये आज तो ला यो लिंगड़ो में मोटा मोटा सब धरे ली।
मैं बैठा ही नहीं, अब नानी के लिए जाएंगे सब।
ये देख ले मिल बात क्या कुछ गान बना लो लून बैठ के यहाँ भी भालू
क्या हुआ, पैर रख दिया चाची ने इसमें।
मिला तिल बैठ गया बोले ना।
तो गाइस क्या होता है कि जैसे ये चाची का खेत है, ये इन चाची का खेत है, तो अगर बांज का पेड़ अगर इस खेत में उगा है ना तो वो पेड़ ऑटोमेटिक किसका हो जाएगा, चाची का। कोई भी पेड़ उगा हो वो पेड़ हो जाएगा चाची का, फिर पूरा का पूरा हक हो जाएगा उस पेड़ में चाची का। ये पेड़ इधर से भी उगा होता तो हक हो जाता है चाची लोगों का। तो जैसे ये पेड़ उगा है, ये भी बांज का ही पेड़ है, जब ये बड़ा होगा तो ये वाला पेड़ हो जाएगा ऊपर वाला जिसका खेत है उनका, और ये वाला भी, बट ये दोनों पेड़ रहेंगे चाची का। तो ऐसा होता है जिस खेत में जो पेड़ उग जाए वो पेड़ उसी बंदे का हो जाता है जिसका वो खेत है। अगर यहाँ पे आम का बीज गिर गया और आम का पेड़ उग गया तो ऑटोमेटिकली वो हो जाता है उस इंसान का जिसका ये खेत है। तो लो जी गाइस, घास वास काट लिए, अब ले जा रहे हैं उसको भैंसों के लिए। तो ये रही घास की फंची, फंची बोलते हैं इसको। और अभी हम लोग जाएंगे छन में भैंसे का दूध निकालने। तो चाची निकालेगी दूध। आपको एक बार मैं सलमान खान दिखा देता हूँ, छोटकू सा प्यारू सा सलमान खान। ये है कान्हा की मम्मी, कान्हा की मम्मी, कान्हा की मम्मी, कान्हा की मम्मी, कान्हा की मम्मी। डरो मत, नो कान्हा, डरो मत, डरो मत। क्या हाल है तेरे, कितने दिन बाद मिल रहा है तू, हैं? क्या हाल है, क्या चाहिए? चलो तो गाइस ये रहा हमारा सलमान खान, सलमान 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 खान रखा है इसका नाम। अरे अरे
हटाओ से कोरोना है नहीं।
कोरोना है।
हाँ
तुम बड़ी हो
किसकी है ये बकरियां?
हम भर के का
तुम्हारी?
मर गई।
कौन,
कितने 23 मर गए थे बीच में।
कब? एक सा बुखार ले।
हाँ।
दादी हट जा, तुम पर कोरोना आएगा।
ऐसे बाहर हट।
तो लो जी गाइस, चाची निकाल रही है दूध। अभी हम जा रहे हैं दादाजी के साथ चाय पीने के लिए, और काफ़ी दिनों के चाय नहीं पी थी दादाजी के साथ। तो दादाजी इधर देखो कैसा लग रहा है अब हम आज आप चाय पियेंगे आपके साथ।
हाँ हाँ, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा।
अच्छा, तो मतलब काफ़ी समय बाद ना।
हाँ
<laughs> तो मतलब जब भी मैं आता हूँ गाँव में तो एटलीस्ट दादाजी के सामने बैठता हूँ और चाय पीता हूँ। और दादाजी को देख के मुझे अपने दादा की याद आती है, क्योंकि मेरे दादाजी आपके बहुत अच्छे दोस्त थे ना।
हाँ,
तो कैसे थे मेरे दादाजी बताओ थोड़ा, आपकी तरह?
अच्छे थे, अच्छे थे। हाँ, हट्टा कट्ठा।
हाँ, हट्टे खट्टे थे, लंबे चौड़े।
हाँ बिल्कुल।
अच्छा, कितने लंबे?
बकरे चराता था दादा और हल।
और हल लगाते थे, पूरे किसान थे मतलब।
हाँ बिल्कुल। हाँ ट्रेलर सजौला
अच्छा, तो मैंने देखा तो है नहीं अपने दादाजी को, बट इन्हीं से याद आती है और इन्हीं से मैंने सुना है, क्योंकि ये दादाजी और मेरे दादाजी मिलके हुक्का पीते थे।
पर याद आती है।
हाँ दादाजी।
हाँ हाँ,
और इन दादा में मुझे अपने दादाजी नज़र आते हैं। अच्छा, और टाइम पास करना करता है?
टाइम पास रात को बैठकर गप्पा सप्पा मार कर
अच्छा, वैसे दादाजी की एज उस समय काफ़ी छोटी थी मेरे दादाजी से, बट फिर भी बहुत अच्छे दोस्त थे। मेरा दादाजी की याद आंची तो मैं ये पूछा था कि मेरे दादाजी की याद आती है आपको?
करने
तो दादाजी कह रहे हैं आती है।
क्या करना है आप?
तो लो जी गाइस, दादाजी के द्वार पे पहुंच चुके हैं हम लोग। अब चाय पियेंगे दादाजी के साथ मिलके और थोड़ी गप्पे शप्पे मारेंगे और काफ़ी अच्छा लगता है, सुकून मिलता है दादाजी के साथ बैठने का। यहीं पे बैठेंगे। और ये रहा दादाजी का घर, दोनों दादाजी का घर। बड़े दादाजी इधर रहते हैं, छोटे दादाजी इधर। और एक किस्सा सुनाता हूँ, दोनों दादाजी ने मिलके, और जो ऊपर वाले दादाजी थे मेरे सबसे बड़े वाले, उन्होंने मेरा नाम क्या रखा था पता है आप लोग? थोड़ा सा गेस करिए, मैं आपको थोड़ी देर बाद बताता हूँ कि क्या नाम रखा था मेरा। बट नाम सूट नहीं करता मुझ पर, बट फिर भी क्या रखा था दादाजी खुद बताएंगे। चलो मैं पूछता हूँ इनसे, आप सबने मिलके मेरा क्या नाम रखा था बताओ?
काली चरण।
वाह, मैं काला हूँ क्या? <laughs>
और उस टाइम था ना काला,
अच्छा आप क्या हो?
अब तो गोरा हो गया।
अच्छा
क्रीम पाउडर लगाकर।
<laughs> नहीं ऐसा नहीं है, मैं गोरा तो नहीं हुआ, बट नाम पसंद है क्योंकि मेरे दादाजी लोगों ने रखा है, मतलब एक पहचान है मेरी उस नाम से। हाँ
लाडा बच्चन कुन सा काली चरण बड़ा वाला ना ना या खाता।
कौन बोलता है मती। अच्छा, तो यहाँ पे जो बड़े दादाजी थे वो बोलते थे कालीचरण, और मैंने बकरियाँ बहुत चराई है दादाजी के साथ। दादी के साथ तो बकरियाँ नहीं चराई, पर दादाजी और बड़े दादाजी के साथ बहुत बकरियाँ चराई है।
हाँ
और एक बार मेरा सर भी फट गया था, अगर आपको याद होगा तो। नहीं होगा ना? इस बार थोड़ा जल्दबाजी में आए और थोड़ा घूमने के लिए चले गए, इसलिए टाइम नहीं मिल पाया, बट अगली बार ज़रूर बकरी चराएंगे।
नहीं था जंगल भी नहीं है ना जाना।
अच्छा, तो वो दादाजी कह रहे हैं इस समय जंगल की तरफ नहीं जाते क्योंकि घास इतनी हुई नहीं है। और आगे गर्मा गर्म चाय हमारे लिए।
ये बुबा अब जो ना पीणु नहीं तो देनी जब ये बुबा।
इतनी थोड़ी पीता हूँ।
अपने नाम की स्पेलिंग बताओ
AYUFH
पूरा।
POKHRIYAL।
तो गाइज़ ये है पटवारी, इसका नाम है भोला। अगर आपने इसको पिछले साल देखा होगा तो ये बहुत ज़्यादा शैतान था। इसका दूसरा नाम आयुष भी है। शैतान था ना, अब शरीफ बन गया। क्यों, कैसे बना शरीफ? मार खा के? किसकी?
आपकी।
अच्छा मैंने मारा तुझे? मारा? झूठ बोलता है फिर। शरीफ बन गया, पढ़ाई पे ध्यान देता है इसलिए। थुनक थुनक के चलने वाली थुनकी। तो लो जी गाइस, हो गया अंधेरा और 7 बज चुके हैं रात के, लाइटें जल चुकी हैं। तो 7 बजे इतना ज़्यादा अंधेरा हो गया, देखो कुछ भी नहीं दिखाई दे रहा आसपास का, सिर्फ अब लाइटें दिखाई देंगी आपको। जंगल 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 और सिर्फ लाइटें घरों के अंदर। तो लो जी गाइस, 8 बज चुके हैं और चाय वाय पी ली हमने नीचे। तभी हम देखते हैं अंदर क्या बन रहा है। तो आज क्या बन रहा है चाची?
आज आलू की जोड़ी और रोटी।
और अच्छा शिमो बनाएगी रोटी।
और क्या
और चाचा क्या करेंगे?
ससो खा लो।
<laughs> मैं वही करूँगा जो चाचा कर रहे हैं।
तू क्या करें तो?
अब चाचा बनाएंगे तो मैं भी बनाऊँगा, चाचा खाएंगे तो मैं भी खाऊंगा। तो लो जी गाइस, रात के 9 बज चुके हैं, डिनर हो चुका है हमारा और अब हम लोग जा रहे हैं सोने के लिए। तो यहाँ पे लोग बहुत जल्दी सो जाते हैं, बहुत जल्दी खाना खा लेते हैं। हमने फिर भी गांव के हिसाब से बहुत लेट खाना खाया है। तो आप लोग सोचो कि हम लोग 9 बजे सोने के लिए जा रहे हैं तो हम लोगों ने कितने बजे खाना खाया होगा और गाँव वाले कितने बजे खा लेते होंगे। तो गाँव वाले लगभग 8 बजे सोने चले जाते हैं। अब किसी की भी आवाज़ नहीं आएगी, बस अंदर टीवी चल रही है, हल्की फुल्की उसकी आवाज़ आएगी, बाकी और किसी की नहीं आएगी, ना चिड़ियों की, ना इंसानों की, ना किसी की भी नहीं। तो अब आपको एक बार मैं व्यू दिखाता हूँ कैसा है व्यू पहाड़ों का। बिल्कुल अंधेरा हो रखा है, गिनी चुनी लाइटें जल रही होंगी, पूरा का पूरा अंधेरा हो रखा है और सुकून है। मतलब बाहर इतना ठंडा हो रहा है, मतलब ठंड लगने लग गई बाहर। दिन में गर्मी होती है और सुबह और रात को बहुत ठंडी होती है, बहुत ठंडी। अप्रैल के महीने में इतनी ठंडी मतलब किस्मत वालों को मिलती है, वरना तो एसी भी इतना ठंडा नहीं कर पाता जितना ठंडा भी बाहर हो रहा है। और पानी को हाथ भी नहीं लगा सकता मैं, क्योंकि पानी बिल्कुल जहर जैसा ठंडा हो रहा है। गाइस बाहर बहुत ठंडी हवा चल रही है, बहुत ठंडी। देखो फुल स्लीव्स पहननी पड़ रही है यहाँ पे गाँव में। अभी इतनी हिम्मत नहीं हो रही कि बाहर तक जाऊँ, अंधेरा बहुत हो चुका है और थोड़ा बहुत डर भी लगता है। तो वॉशरूम ये रहा हमारा, रात को यहाँ से जाने में हमें काफ़ी ज़्यादा डर लगता है, बहुत ठंडा हो रखा है, बहुत मस्त। और थोड़ा बहुत हमें डर लगता है जानवरों का, क्योंकि जानवर कभी कभी हमारी चौखट तक आ जाते हैं, बाघ आ जाता है और जंगली सुअर आ जाते हैं और जंगली भालू आ जाते हैं हमारी चौखट तक। तो मैक्स टू मैक्स टाइम जो होता है वो है 9:30 या 10 बजे तक, मैक्स टू मैक्स। वरना गांव वाले तो 8 बजे ही सो जाते हैं। बट आजकल थोड़ा फ़ोन का ज़माना है और थोड़ा टीवी का ज़माना है, तो 9 बजे मैक्स टू मैक्स होता है गांव वालों के लिए। और जो कुछ एक्स्ट्रा ओकेज़न होगा जिसका, वो मैक्स टू मैक्स 10 बजे, उसके बाद सब सो जाते हैं और सुबह 4:30-5 बजे के करीब उठ जाते हैं। तो बस आज के ब्लॉग में इतना ही, मिलता हूँ आपको अगले ब्लॉग में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय देवभूमि। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और हाँ, खुश रहिए। बाय।